गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Yashu Saini BSc final year की फिजिक्स क्लास में आपका स्वागत करता हूं। प्रीवियस क्लास में हम जो टॉपिक डिस्कस कर रहे थे वो है हमारे पास seeback इफ़ेक्ट, ठीक है, जिसे हम बोलते थे क्या, जेबेक प्रभाव भी बोलते हैं, ठीक है, seeback इफ़ेक्ट और जेबेक प्रभाव। ये इसी में ये कौन सा इफ़ेक्ट होता था हमारे पास, थर्मो, thermo electric effect बोलते हैं इसे हम, ठीक है, thermo electric effect भी बोलते हैं, ताप वैद्युत प्रभाव भी बोलते हैं इसे, है ना। तो देखो इसमें हमने क्या डिस्कस किया था कि हमारे पास दो मेटल होनी चाहिए, धातु होनी चाहिए, ठीक है। एक तो मैंने कौन सी धातु ली थी, एक तो ली थी एफी, एफी मेटल, और दूसरी हम यहाँ से ये जो तार, तार द्वारा दिखा रहा हूँ, यहाँ गैल्वेनोमीटर लगाया था, है ना। ये जो दूसरी धातु दिखाई दे रही है, ये दूसरी धातु ये किसके लिए है, मैंने सी यू यानी कि कॉपर के लिए, ठीक है। तो हम क्या करते थे, जैसे ये है हमारे पास ए है और ये क्या है, बी भी है, ये जंक्शन है जहाँ दो धातु को हमने जोड़ रखा है। एक तो हम क्या करते थे, गरम करते थे, एक को तो गरम करते हैं और एक को क्या रखते हैं, ठंडा रखते हैं। तो इसमें क्या उत्पन्न हो जाता था, विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो जाता था, और उस विद्युत वाहक बल के कारण इसमें क्या बहती थी, क्या फ्लो होती थी, करंट फ्लो होती थी। इसे हम क्या कहते थे, seeback इफ़ेक्ट कहते थे, ठीक है। और इतना हमने डिस्कस कर लिया था। इसके बाद हम इसका, इसके परिम-, परिणाम देख रहे थे, हम निष्कर्ष देख रहे थे। जब हम ये प्रैक्टिकल करते हैं तो हमारे पास क्या-क्या रिजल्ट निकल कर आते हैं, ठीक है। तो हमने इसके फाइव सिक्स रिजल्ट पढ़ लिए थे, ठीक है। उसके आगे के हम रिजल्ट देखते हैं। जब हम लास्ट बात कर रहे थे तो उसने, उसमें मैंने आपको बताया था कि एक को तो हम क्या करते हैं, ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर रखते हैं, ठीक, ठीक है। एक ताप यानी एक जंक्शन जो होता है, एक संधि जो होती है, उसको हम ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर रखते हैं और दूसरे के ताप में क्या करते हैं, हम वृद्धि करते हैं। दूसरे के ताप में क्या करते हैं, टेम्परेचर में वृद्धि करते हैं। तो इस कंडीशन में हमने लास्ट में क्या खींचा था, वक्र खींचा था, ग्राफ खींचा था, किस किस के बीच में, क्योंकि इसे गर्म कर रहे हैं, यहाँ पर तो ताप बढ़ाते जा रहे हैं और यहाँ ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड रख रहे हैं। इस कंडीशन में हमने जो इसमें विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो रहा है, विद्युत वाहक बल, ठीक है, ईएमएफ फोर्स जिसे हम बोलते हैं, जिसे हम यहाँ पर किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ई से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और दूसरा हमारे पास क्या है, ताप जो कि यहाँ पर बढ़ा रहे थे वो फिक्स कर दिया था जीरो डिग्री सेंटीग्रेड। यहाँ ताप हम क्या कर रहे थे, यहाँ से देखेंगे टेम्परेचर को क्या कर रहे थे, इंक्रीज कर रहे थे। तो हमने क्या देखा था, वो वाली कंडीशन की बात करते हैं हम कि जो ठंडी संधि का ताप है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है। तो देखो ठंडी संधि है, ये जो कोल्ड जंक्शन होता है इसका टेम्परेचर कितना है, टीसी। टीसी का मतलब कितना, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। इसका ताप कितना है, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है। अब क्या करते हैं हम, टेम्परेचर को क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं। ताप को कहाँ से इंक्रीज करेंगे, यहाँ से। यहाँ से ताप को क्या करते जाते हैं, बढ़ाते जाते हैं, बढ़ाते जाते हैं, बढ़ाते जाते हैं। ताप जैसे जैसे बढ़ेगा तो इस सर्किट में, इस परिपथ में विद्युत वाहक बल का मान क्या होता जाता था, बढ़ता जाता था, इंक्रीज होता जाता था, होता जाता था। और उसके बाद फिर एक ताप पर अधिकतम होकर फिर क्या होता था, ये वापस से घटने लग जाता था, ठीक है। और ये जिस ताप पर ऐसा होता था, ठीक है, जिस ताप पर ऐसा होता था, जितने टेम्परेचर पर ताप का वह मान जिस पर विद्युत वाहक बल का मान कैसा प्राप्त होता था, अधिकतम प्राप्त होता था। ये तो कौन सी स्थिति ले लेते हैं हम, ए। उस टेम्परेचर को हम क्या बोलते थे, टी एन ताप बोलते थे। कौन सा ताप बोलते थे, टी एन ताप बोलते थे। टी एन ताप कौन सा ताप होता है जिस पर विद्युत वाहक बल का मान क्या मिलता था, अधिकतम मिलता था, ठीक है। इसे हम कौन सा ताप भी बोलते हैं, टी एन ताप को उदासीन ताप भी बोलते हैं, न्यूट्रल टेम्परेचर भी बोलते हैं। ऐसा हमने ग्राफ बना लिया था, ठीक है। ये तो हो गया था हमारे पास। अब देखो इसके बाद हम क्या करते हैं कि यदि हमारे पास उदासीन ताप से अधिक, ये कौन सा ताप होता है, यहाँ पर जो होता है ये टी एन, ये कौन सा ताप है, चलो ऊपर की जगह यहाँ लिख देता हूँ, ये टी एन कौन सा ताप है जिस पर विद्युत वाहक बल का मान क्या है, अधिक है। अगर इससे ज़्यादा हम ताप को क्या कर दें, हम बढ़ा दें यहाँ पर, तो विद्युत वाहक बल का मान क्या होता है, घटता है। विद्युत वाहक बल का मान क्या होता है, घटता है। कहाँ से स्टार्ट हुआ है, जीरो से अधिकतम, और उसके बाद फिर क्या हो रहा है, देखो घट रहा है, घट रहा है या नहीं घट रहा, यानी कि विद्युत वाहक बल की दिशा पहले तो ऊपर थी, अब कहाँ हो रही है, नीचे की ओर हो रही है, घट रही है ना। तो देखो यही हमने प्रैक्टिकल में निष्कर्ष निकाला क्या कि यदि जो हमारे पास उदासीन ताप होता है, ठीक है, टेम्परेचर होता है, से अधिक से अधिक क्या किया जाए, टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया जाए, ताप में क्या कर दी जाए, वृद्धि कर दी जाए, ताप वृद्धि की जाए, ताप वृद्धि की जाए, इस टीएन से अधिक ताप दिया जाए इसको, तो फिर क्या होगा, विद्युत वाहक बल का मान घटेगा। तो विद्युत वाहक बल, तो विद्युत वाहक बल क्या होता है, घटता है। ये देखो घट रहा है टीएन से अधिक ताप पर, ठीक है, विद्युत वाहक बल घटता है तथा एक ताप पर विद्युत वाहक बल की दिशा, तथा एक ताप पर विद्युत वाहक बल की दिशा क्या हो जाती है, विपरीत हो जाती है, विपरीत हो जाती है। एक ताप पर विद्युत वाहक बल की दिशा विपरीत हो जाती है। देखो ये तो था, आपने वेव भी पढ़ी थी ऐसे, ऊपर जो होता है ये तो होता है पॉजिटिव और नीचे चला जाए तो ये होता है नेगेटिव, ऐसे पढ़ते थे ना हम वेव में, तरंग में, सेम ऐसा होता है। ये जीरो से नीचे गया, ठीक है, एक टेम्परेचर होता है जिस पर ये नीचे चला जाता है, विद्युत वाहक बल का मान अपोजिट हो जाता है, करंट विपरीत दिशा में फ्लो होने लग जाती है ऐसी कंडीशन में। विद्युत वाहक बल की दिशा देखो नीचे हो गया, जीरो से कम हो जाता है, विद्युत वाहक बल की दिशा विपरीत हो जाती है, ठीक है। इस ताप को क्या कहते हैं, ये टेम्परेचर जो है टी आई, इस पर क्या होगा, विद्युत वाहक बल विपरीत हो जाएगा, नीचे जा रहा है तो विपरीत हो जाता है हमारे पास। विद्युत वाहक बल की दिशा क्या हो जाती है, विपरीत हो जाती है। इस ताप को, इस टेम्परेचर को हम क्या बोलते हैं, उत्क्रमण ताप, टी आई कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं इसे हम, उत्क्रमण ताप टी आई कहते हैं, टेम्परेचर ऑफ इन्वर्जन कहते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें आगे, यदि जो हमारे पास ठंडी संधि है, ठीक है, ठंडी संधि का ताप अभी हमने कितना रख रखा था, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, और गर्म का हम क्या कर रहे थे, बढ़ाए जा रहे थे। यदि ठंडी संधि का जो टेम्परेचर होता है, का जो ताप होता है, अगर वो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड से क्या हो, अधिक हो, यानी कि इसको हम ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड से क्या कर दें, अधिक कर दें। सुनना फिर क्या होता है, तो जो विद्युत वाहक बल होता है ना, तो विद्युत वाहक बल, क्योंकि एक ठंडी रहेगी और दूसरी गर्म, तो इसमें विद्युत वाहक बल उत्पन्न होगा, जिसके कारण धारा तो फ्लो होगी, करंट तो फ्लो होगी। तो विद्युत वाहक बल तथा संधि के ताप, संधि के टेम्परेचर, यानी इसका जो ताप का अंतर है, संधि के ताप के मध्य ग्राफ खींचें, के मध्य ग्राफ खींचें तो यह तो यह वक्र बी के समान प्राप्त होता है, समान प्राप्त होता है। देखो इसका क्या मतलब है, ये तो वक्र था हमारे पास ए था भैया, ठीक है। अगर हम बात करें ज़ीरो डिग्री से अधिक, पहले तो ज़ीरो था, इस कंडीशन में जो यहाँ ज़ीरो से अधिक हो गया तो देखो ये मान लो ये, तो इस स्थिति में हमारे पास ये जो वक्र आएगा वो इस तरीके का आता है, ठीक है। यानी विद्युत वाहक बल जो होता है ना, वो पहले के कंपैरिजन में कम प्राप्त होता है। देखो विद्युत वाहक बल ज़्यादा प्राप्त हुआ था, अब कम प्राप्त होता है। हो रहा है या नहीं हो रहा? हो रहा है, ठीक है। वक्र ए व बी के लिए, वक्र ए व बी के लिए जो उदासीन ताप होता है ना, उदासीन ताप क्या टी एन, वो समान रहता है, लेकिन वो समान रहता है। ये टी एन ताप पर यहाँ विद्युत वाहक बल क्या है, अधिक है। ये कौन सा वक्र है, ये बी, ये कौन सा वक्र है, ये ए। तो यहाँ ज़्यादा विद्युत वाहक बल होता है यहाँ, यानी कि जब ये ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो और यहाँ से टेम्परेचर बढ़ाया जाए, ताप बढ़ाया जाए, इसको गर्म किया जाए, तो उस स्थिति में ये ग्राफ आता है। देखो ज़ीरो डिग्री से स्टार्ट है, ये आता है। लेकिन जब यहाँ ज़ीरो डिग्री से अधिक कर दिया, देखो ज़ीरो डिग्री से अधिक कर दिया यहाँ, तो उस कंडीशन में ये ग्राफ आता है बी वाला। लेकिन दोनों कंडीशन में जो उदासीन ताप होता है ना, वो क्या होता है, सेम होता है, समान प्राप्त होता है, ठीक है। अब देखो इसमें एक फॉर्मूला बनता है, वो फॉर्मूला क्या है वो देखना है आपको पहले। अगर कल वाली वीडियो नहीं देखी है तो पहले वो वाली वीडियो देख लेना, है ना, उसी के बाद ये कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है। उत्क्रमण ताप, उत्क्रमण ताप, उत्क्रमण ताप क्या है इसमें, टी आई है, ये एरिया टी आई. इसके बाद विद्युत वाहक बल कहाँ जाने लग गया, विपरीत दिशा में, नीचे की ओर ऋणात्मक जा रहा है ना, विपरीत दिशा में।
उत्क्रमण ताप टी आई, ठीक है, उदासीन ताप टी एन, उदासीन जो ताप है, टेम्परेचर है, कौन सा, टी एन, ठीक, से जितना अधिक होता है, से जितना अधिक होता है, जितना अधिक होता है। देखो यहाँ से अगर हम यहाँ जाएं तो ताप का मान क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। अब ये तो कौन सा ताप होता है, टी आई, उत्क्रमण ताप होता है। कौन सा होता है ये, टी आई उत्क्रमण ताप, विद्युत वाहक बल विपरीत दिशा में जाता है ना। और टी एन क्या होता है, उदासीन ताप, ठीक है। तो बताओ टी आई ज़्यादा है या टी एन ज़्यादा है? ऑफकोर्सली जब इधर जा रहे हैं तो टी आई ज़्यादा होगा, उत्क्रमण ताप टी आई उदासीन ताप टी एन से ज़्यादा। टी आई माइनस क्या लिख सकता हूँ मैं, टी एन लिख सकता हूँ। टी आई माइनस क्या लिख सकता हूँ, टी एन लिख सकता हूँ। आ गई बात समझ में, टी आई माइनस क्या, टी एन लिख सकता हूँ, बिल्कुल लिख सकता हूँ। जितना अधिक होता है, कंडीशन समझना, उतना ही, उतना ही ठंडी संधि, ठंडी संधि का ताप किस क्या है, टी सी यानी कि कोल्ड, उतना ही ठंडी संधि का जो टेम्परेचर होता है ना, ताप जो होता है टी सी, है ना, उदासीन ताप से कम होता है, उदासीन ताप से कम होता है, ठीक है। टी आई तो टी एन से ज़्यादा है, और यहाँ देखो टी सी से ज़्यादा कौन है, टी एन, तो टी एन में से क्या हमने घटा दिया, टी सी, यानी टी एन, टी आई तो टी एन से जितना ज़्यादा है, टी आई तो टी एन से जितना ज़्यादा है, उतना ही टी सी से कौन ज़्यादा होगा, टी एन ज़्यादा होगा। अब देखो इसको सोल्व करते हैं हम, टी आई टी सी को इक्वल से पहले लेकर आए, plus T C is equal to T N को यहाँ लेके गए, टू टी एन, तो टी एन की जो वैल्यू निकल के आ रही है ना उदासीन ताप की, वो क्या आएगी, T I plus T C upon two आ जाती है, ठीक है। टी एन क्या है हमारे पास, उदासीन ताप है, ठीक है, न्यूट्रल टेम्परेचर है। टी आई क्या है हमारे पास, उत्क्रमण ताप है। टी सी क्या है, ठंडी संधि का ताप है। तो इनके बीच में ये रिलेशन आ जाता है। अब देखो इसमें हम एक टॉपिक और डिस्कस करते हैं, क्या समझना, ताप वैद्युत शक्ति के बारे में। इस पे न्यूमेरिकल बन जाता है क्योंकि आपके जो सिलेबस है उसमें मेंशन भी कर रखा है ये। क्या ताप वैद्युत क्या शक्ति, ताप वैद्युत शक्ति यानी thermo electric power, thermo electric power यानी कि ताप वैद्युत शक्ति। देखो ये क्या होता है thermo electric power या ताप वैद्युत शक्ति। अभी अभी हमने जो वक्र खींचा था ना वो कुछ इस तरीके का आया था, आया था या नहीं आया था? आया था, ठीक है। तो इसे बोलते हैं ताप वैद्युत वक्र। हमारा जो ताप वैद्युत वक्र होता है ना वो कैसा होता है? परवलय होता है, ठीक है। ताप वैद्युत वक्र जो होता है ना वो कैसा होता है? परवलय आकृति का होता है, ठीक है। ठंडी संधि का ताप, कोल्ड जंक्शन जो होता है हमारे पास, ये वाला ठंडी संधि का जो ताप है ना वो हम जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, ठंडी संधि का ताप तो कितना रख दें, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर रख दें, ठीक है। ठंडी संधि का ताप तो क्या कर दिया, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर रख दिया, ठीक है। फिर इसके बाद इस गर्म संधि को गर्म करते जाते हैं, ठीक है, दूसरी संधि को गर्म करते जाते हैं हम, क्लियर है। तो क्या उत्पन्न होता है, विद्युत वाहक बल। तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर रखकर विद्युत वाहक बल, विद्युत वाहक बल क्या, ई, विद्युत वाहक बल को हम किससे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ई, तथा गर्म संधि के ताप, गर्म संधि के ताप यानी इसको कितना ताप दिया हमने, ठीक है, T zero T degree centigrade के मध्य जो खींचा गया वक्र होता है ना, यही तो खींचा था ई और टी में क्या वक्र खींचा गया जो वक्र होता है वो वक्र कैसा होता है, परवलय होता है। ये परवलय हो गया है ना। इसको हम एक इक्वेशन के द्वारा वक्र, ग्राफ को या वक्र को हम एक इक्वेशन के द्वारा व्यक्त करते हैं, एक समीकरण के द्वारा व्यक्त करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है भाई। समीकरण क्या होती है, इक्वेशन क्या होती है, वो ध्यान रखना। ये ये जो वक्र है ना इसको हम एक इक्वेशन के द्वारा रिप्रेजेंट कर रहे हैं, E is equal to A into क्या T plus half B T square, B into T square, equation number first.
ठीक है, तो आप ये ध्यान रखना कि यहाँ टी तो क्या है, ताप है, ई क्या है, विद्युत वाहक बल है, ए और बी क्या है, नियतांक है। ये जो हमारे पास वक्र है, ग्राफ है, ये कैसा है, परवलय है। कैसा है हमारे पास, परवलय। तो इस परवलय की समीकरण को ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये ई और टी में क्या है, रिलेशन है परवलय का। ठीक है, क्या है, रिलेशन है। अब देखना ताप वैद्युत शक्ति क्या होती है, ताप वैद्युत शक्ति क्या होती है। सपोज कीजिए हमने इसको तो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर रख रखा है, है ना, कितने ठंडा ताप है, और यहाँ हमने क्या किया, ताप, ताप दिया हमने इसको, एक संधि को तो गर्म किया और एक को तो ठंडा किया और दूसरे को गर्म करते हैं, तो दोनों का ताप का अंतर, ठीक है, मान लो वो कितना है, डी टी है। जैसे ये ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, फिर मैंने एक डिग्री दिया, दो डिग्री सेंटीग्रेड दिया, तीन डिग्री दिया, ए, दस पंद्रह भी दे दिया ना, तो इन दोनों का अंतर कितना हो गया, पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड हो गया। ताप का अंतर कितना है, डी टी पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड। ठीक है, तो ये जो ताप का अंतर होता है ये क्या उत्पन्न करता है, ये पता होना चाहिए। ये विद्युत वाहक बल उत्पन्न करता है। मान लो इसमें कितना विद्युत वाहक बल उत्पन्न हो गया, ई। एक को गर्म करोगे, एक को ठंडा करोगे, ताप का अंतर होगा या नहीं होगा, होगा। ये जो ताप का डिफरेंस होता है ना, ये इसमें क्या उत्पन्न करता है, विद्युत वाहक बल। तो मान लो ताप का अंतर डी टी है, इसने कितना उत्पन्न कर दिया, ई विद्युत वाहक बल उत्पन्न कर दिया। एकांक ताप में अंतर जो होता है ना वो, ठीक है, डी टी ताप में अंतर करने पर कितना विद्युत वाहक बल उत्पन्न कर दिया, क्योंकि चलो ये अल्पमान है ना डिफरेंस, तो मान लो ये डी ई कर दिया। एकांक के लिए पढ़ेंगे तो हम क्या बोल देंगे, D E upon D T, यानी कि ये जो एकांक में परिवर्तन होता है S is equal to D E upon D T, यानी कि हमारे पास ताप वैद्युत शक्ति क्या होती है कि टेम्परेचर के अकॉर्डिंग विद्युत वाहक बल कितना परिवर्तित होता है। विद्युत वाहक बल किसके सापेक्ष परिवर्तित हो रहा है, टी के सापेक्ष, टेम्परेचर के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो क्या बनती है परिभाषा देखना, किसी ताप युग्म, ताप युग्म क्या हो गया, एक ये एफ ई और सी यू से मिलकर बनाया। ताप युग्म के लिए ये हो ही गया ना। प्रति एकांक तापांतर, प्रति एकांक तापांतर, तापांतर डिफरेंस, टेम्परेचर डिफरेंस, ठीक है। एकांक कब होता है? dt में dE, एकांक में dt का क्या कर दो, भाग दे दो, वन के लिए आ जाएगा। प्रति एकांक तापांतर प्रेरित विद्युत वाहक बल, प्रेरित विद्युत वाहक बल, ठीक है, के मान को, के मान को क्या कहते हैं हम? ताप वैद्युत शक्ति, ठीक है, ताप वैद्युत शक्ति यानी thermo electric power या जेबेक, इंग्लिश में बोले तो seeback, जेबेक गुणांक कहते हैं। क्लियर है? ठीक है भाई। यानी फॉर्मूला क्या बन गया? S is equal to D E upon D T, ये बन गया भैया। अब E की वैल्यू ये होती है हमारे पास, S is equal to D upon D T. थोड़ा बोरिंग सा टॉपिक है लेकिन पढ़ना तो है। E की वैल्यू लिख देंगे A T plus half B T square. बन रहा है या नहीं बन रहा? बिल्कुल बन रहा है। अब देखो आगे कैसे सोल्व होएगा, ये इतना बन जाएगा। अब S is equal to, S is equal to इसका अवकलन करना है तो A तो कांस्टेंट है, T का T के रिस्पेक्ट में होता है वन, तो ये बनेगा A plus half B, ऐसा कैसा होगा, हाफ बी टी स्क्वायर का क्या होगा, टू टी, टू से टू कैंसिल, तो S is equal to आएगा A plus B T आएगा। तो ये हमारे पास क्या आ गई, ताप वैद्युत शक्ति, जहां A और B क्या हैं, कांस्टेंट हैं, नियतांक है। इजी सा डेरिवेशन नहीं हो गया क्या बहुत, ठीक है, है ना। अब अगर मैं इसमें ग्राफ खींचूं, इसमें ग्राफ खींचूं किसमें, S और T में, बताओ कैसा आएगा। अगर A नहीं होता, अगर A नहीं होता, S is equal to क्या होता, बी टी होता, B constant हटाओ तो S is proportional to क्या होता, T होता, होता है नहीं होता। लेकिन अब इसमें A भी आ रहा है, है ना, S की कोई वैल्यू होगी क्या, A। तो देखो प्रारंभ में क्या करना है, S A plus B T के इक्वल है। पहले A देखो, S का मान क्या होगा, कुछ ना कुछ होगा A, हो गया। फिर S is equal to B T, temperature पर डिपेंड कर रहा है, ये कर रहा है नहीं कर रहा। तो अब जो वक्र होगा ना S और बी टी का, वो कैसा होगा, सरल रेखा होगा, स्ट्रेट लाइन होगी। ऐसे इसमें क्या आ जाएगा हमारे पास, वक्र आ जाएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि हम जानते थे कि जो ई होता है, ई क्या है, विद्युत वाहक बल है। ई क्या है हमारे पास, विद्युत वाहक बल है। उदासीन ताप पर, उदासीन ताप टी एन पर, उदासीन ताप कितने पर, टी एन पर कितना होता है बताओ, अभी अभी बताया था, मैक्सिमम होता है, अधिकतम होता है। और मैक्सिमा की कंडीशन क्या होती है आपको पता होना चाहिए, D E upon D T किसके इक्वल होता है, मैक्सिमा मिनिमा का उपयोग करते हैं हम, ठीक है। तो D E upon D T is equal to क्या, ज़ीरो। अधिकतम पर यानी कि ताप टी एन पर अधिकतम होता है, उदासीन ताप टी एन पर, यानी उस कंडीशन में D E upon D T किसके इक्वल होना चाहिए, ज़ीरो, है ना। तो देखो क्या होगा, इसको हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, D E upon D T बराबर ज़ीरो, यानी कि एस बराबर क्या होगा, ज़ीरो होगा, क्योंकि ये एस ही तो है, एस बराबर ज़ीरो। तो इक्वेशन फर्स्ट दिखाई दे रही है हमें, इक्वेशन फर्स्ट और एक इक्वेशन ये भी है एस की, ठीक है। तो चलो ये वाली इक्वेशन काम में ले लेते हैं। देखो ये वाली सेकंड है ना, एस की वैल्यू क्या रखो, zero is equal to A plus B, और टी की वैल्यू क्या रखोगे, टी एन। अधिकतम पर D upon D T is equal to zero, अवकलन जीरो हो जाएगा, मैक्सिमा मिनिमा। यहाँ से हम किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, टी एन की। टी एन की वैल्यू क्या आएगी, माइनस ए अपॉन बी आएगी, और इसे दे देते हैं हम इक्वेशन नंबर थ्री दे देते हैं। अब एक कंडीशन और देखो, जब टी बराबर से क्या हो, टी आई हो। टी आई कौन सा ताप था, उत्क्रमण ताप, ये वाला टी आई कौन सा ताप था, उत्क्रमण ताप था। टी आई पर ये विपरीत दिशा में जा रहा है, इस ताप पर विद्युत वाहक बल कितना होता था, ज़ीरो। टी आई ताप पर विद्युत वाहक बल कितना होता है, ज़ीरो। इसके बाद तो ये विपरीत दिशा में जाने लग जाता है, तो टी आई पर तो कितना होता है, ज़ीरो। क्या ई बराबर ज़ीरो। हम इक्वेशन फर्स्ट को यूज में लेते हैं, इक्वेशन फर्स्ट से क्या बनेगा, ई की वैल्यू ज़ीरो रखो, ज़ीरो इज इक्वल टू ये ए आ रहा है, टी की जगह आप टी आई रख दो, ठीक है, टी की जगह आपने क्या रख दिया, टी आई रख दिया, प्लस हाफ आ रहा है, ये हाफ आ गया, ये पी आ गया, टी की जगह आप क्या रख दो, टी आई स्क्वायर रख दो। इसको इक्वल से पहले लेकर आए, A T I is equal to negative half B T I square, एक टी आई से एक टी आई गया। तो यहाँ से हम किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, टी आई की। टी आई की जो वैल्यू आएगी ना, टू यहाँ गया, minus two A upon B आएगी, इक्वेशन नंबर फोर। ठीक है, कितनी आएगी, टू ए अपॉन बी आ जाएगी। ठीक है, अब जब इतना हमारे पास निकल आता है तो अब तो कुछ करने वाली बात ही नहीं है। इक्वेशन थर्ड व फोर से, यानी इक्वेशन फोर में थर्ड से क्या रखने पर, मान रखने पर, तो मान रखते हैं तो देखो टी आई आ रहा है, T I is equal to, T I is equal to minus आ रहा है, माइनस टू आ रहा है, और ए अपॉन बी की जगह हम क्या लिख सकते हैं, देखो ए अपॉन बी की जगह माइनस टी एन लिख सकते हैं, माइनस टी एन। तो T I is equal to क्या होगा, टू टी एन बन रहा है। ठीक है, यानी T N is equal to होता है क्या, टी आई बटे टू। तो ये भी हमारे पास रिलेशन बनता है उदासीन ताप और उत्क्रमण ताप के मध्य। ठीक है, तो इस तरीके से हम किसके बारे में डिस्कस करते हैं, seeback इफेक्ट के बारे में। ठीक है, यहाँ पर जो आपको ध्यान रखना है वो ये याद रखना है कि उदासीन ताप की जब हम बात कर रहे थे, देखो उदासीन ताप यहाँ होता है, डाउट सारे क्लियर होने चाहिए ना। उदासीन ताप यहाँ होता है, इस पर ई कैसा होता है, मैक्सिमम होता है, है या नहीं है? देखो विद्युत वाहक बल का अब मैक्सिमम हो रहा है, ई और टी के बीच में भैया ग्राफ है तो मैक्सिमम मिनिमा की कंडीशन लगाते हैं, तो इस कंडीशन पर क्या चेंज होगा, ई की वैल्यू नहीं होगी, तो इसका अवकलन कितना होता है, ज़ीरो होता है। ये टॉप पर चेंज नहीं होती है, यहाँ हो रही है वैल्यू चेंज, तो ये मैक्सिमम पॉइंट है, मैक्सिमम पॉइंट है, अधिकतम मान है यहाँ पर D E upon D T change नहीं होता है, कांस्टेंट रहता है, इसलिए D E upon D T is equal to zero. Math तो पढ़ते ही है ना। अच्छा, T is equal to T I, ये उत्क्रमण ताप होता है। देखो उत्क्रमण ताप पर ई जीरो ही है, ई आई ज़ीरो ही है। इसके बाद वो कहाँ जाने लग जाता है? विपरीत दिशा में जाने लग जाता है। विद्युत वाहक बल की दिशा विपरीत हो जाती है, करंट भी विपरीत दिशा में फ्लो होने लग जाती है। तो आप ये भी ध्यान रखना कि जब T की वैल्यू टी आई हो, टेम्परेचर टी आई के इक्वल हो, तो उस स्थिति में E is equal to zero होता है। तो जब ये दोनों कंडीशन लगा देते हैं तो ये कंडीशन हम निकाल लेते हैं। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you.